आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही प्यारा सा लुक को शेयर करने जा रही हूँ राखी स्पेसल मैंने ये लुक क्रियेट किया है एकदम ट्रेडिशनल और एकदम गलोईंग मेकप की हूँ मैं देख सकते हैं आप मेरा गाल कितना गलो कर रहा है और मेरा हीर्स भी देखो आप कितना हेवी दिख रहा है तो इस वीडियो में मैं सब कुछ दिखाई हूँ तो वीडियो में बने रहे हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं हेलो फ्रेंड्स नामस्ते वेलकम बैक टू माय चैनल राजप्रिया सो चलिए अब मैं आपको स्टेप बैस्टेप सब कुछ बताती हूँ मेरा हीर्स का राज मेकप ग्लोईंग मेकप का राज मैं अपना ड्रेस का भी डिटेल्स में दोंगी तो सबसे पहले हैर्स पे आते तो आप देख सकते एक तरफ मैंने इस तरीके से कुछ ब्रेड किया मुझे ना कुछ डिफरेंट हेरिस्टैल बनाने का मन कर रहा था बट मैं सोची क्या ही करूँ कि थोड़ा डिफरेंट तो आप लोगु का ओर भी बैटर होगा तो यहां पर मैं तीन सेक्शन में अपने हे 25 डिवाइन की हूं और एक सेक्शन का लेकर मैं बरेड बनाना स्था जिए आपने हेर्स को तो अच्छे से वाटर स्प्रे कर लेना है और पुर्रेड को एदम-म दम तक बनाते जाना है ब अभी मैं इसको दो घंटे के लिए आप से मेलते हूं फाइनली फिर मैं आ गए और अब है मैं सोची हूं कि चलो मेकप स्टार्ट करते इसके बाद प्रेट को खोलेंगे तो सबसे पहले मैं सोची हूं रहने का नहीं कुर्टा सेट पैंने जिसका color combination बहुत बहुत सुन्दर है और ये pure cotton है इस पे गोटा पती का work है बहुत सुन्दर लगड़ा एक दम fully traditional और ये कुर्टा सेट मैं मिंद्रा से purchase की हूँ मैं इसका link description box में दे दूँगी आप लोगों को भी buy करना हो तो आप लोग कर सकते हैं और इसमें बहुत प्यारा यूज कर रहे हूं और इसको डॉट-डॉट करके अपने फेस पर अप्लाइ कर लोगी मौश्राइजर मैं भर भर के यूज करती हूं और उसको बहुत देट तक नहीं होता है मसाज करते रहती हूं दोनों हाथ से अच्छे से एकदम मसाज करती हूं और इतना अच्छा ना प्लास्टिक करता है इससे ना प्लास्टिक बाहर निकल नहीं पाता है बट इसमी इतना प्रोड़क्स निकला कि एक सल मेरा यह प्राइमर और जाएगा उसके बाद में चारमेसी का फांडेशन लिए बस एक पंप इनॉफ है क्योंकि फूल कपरेस फांडेशन है ज्यादा लगाने के बाद बहुत ब्लैंड करना पड़ता है इसलिए एक पंप ही देखिए का मेरा फेस नेक इयर सब के लिए इनफ है इसी को भी एक ही पंप को में को ब्लैंड करने में कितना डाइम लग गया था और यहां पर मैं फैबरिट अपना ब्रस के हैल्प से इसको लेकिन हां इसको ब्लैंड करने में बहुत टाइम लगता और इसको अच्छे से ब्लैंड करना भी पड़ता है और भाई राखी है मैं को रिस्क नहीं लेना चाहती हूं कि थोड़ा पी मेरा मेकप उबरा हुआ दीखे और भाई लोग टोके बोले कुछ इसलिए मैं थोड़ को अच्छे से सेट कर दे रहा था बहुत जादा देख सकते एकदम स्मूध बना दे रहा था उसके बाद यहां मैं एले गर्ल का मेकप फिक्सर ली हूँ और भर भर के मैं फिक्सर लगाती हूँ और इसको ना जब आप फिक्सर यूज करते तो अपने फेस को बिल्कुल यहां मैं बना कर आई हूँ तो मैं अपने दोनों अब्रोच को अच्छे से फिल कर लोंगी और यह जो लॉरियल का अब्रोच यह एक्दम नाचूरल आप देख सकते मैं इसको डेली वेसिस पर यूज करती हूँ ना तो पता नहीं चलता है कि हा मैंने अब्रोच लगाया इ अब्रोच निकल जा उसके बाद में हलका सा ले लेकर इसको अच्छे से पूरे अपने ट्रांजिसन लाइन पर ब्लैंड करते जा रही हूं करते जा रही हूं बस में और मैंना लाइट ब्राउन कलर का सेड यूज की हूँ मतलब में को अपने ड्रेस के को डिंग नहीं करना कुछ इस तरीके से लग रहा हूं फिर मैंने थोड़ा सा ब्राउन कलर अपने लोवर लैसेस पर लगा लिया और उसके बाद अच्छे से ब्लैंड कर लियू और अभी जो सबसे इप्टेंस टेप है वो है आईलेनर मैं थोड़ा डिफरेंट आईलेनर लगाऊंगी तो मैं थोड़ा पास में आकर आप लोगों को दिखा रहे हूं कि साइड से पहले मैंने एक लाइन ड्रो किया तो और भी कुछ इस तरीके से बना रहे थे और उसको अच्छे से मैंने फील की हूं थोड़ा एकदम डिफरेंट होगा ना मैंने मतलब होता है ना एकदम थीक भी नही हूं और मैंने पतला भी नहीं लगाया है बहुत अच्छा सा मतलब एक कारन में मैं बहुत दिन से दिमाग में था कि मैं को ऐसा यह आइलेनर लगाना है लगाना है तो साइड में मैंने ऐसे कर लिया फिर उसके और ऐसे आप छोड़ दो रहे तो बहुत अच्छा लग रहा मैं हलका साइट से ले जाकर मिक्स मिला दियू जो कि बहुत अच्छा लग रहा था और साथ ही मैंने इनर कॉर्णर में थोड़ा सा आइलेनर को बाहर भी निकाला है कुछ इस तरीकी से देख सकते हैं ताकि जो मेरा आइस है और भी बड़ा दिखे कुछ इस तरीकी का लगता ह है देख सकते हो में प्रॉपर आइलेनर आपको लगाते हुए दिखाई और बहुत अच्छा लग रहा था एक दम बोले तो क्लासी और सेम उसी तरह मैंने दूसरे आइस पर लगा ली उसके आद मैं सुगर पॉप का मस्करा यूज कर रही हूं बहुत अच्छा है यार पता लगा ले रही हूं यह भी बहुत ही पिग्मेंटेड है थोड़ा सा ही लेकर मिलाने से इनफ हो जाता है ज्यादा लगाने का जोरूरत नहीं पड़ता है देख सकते है इतना ज्यादा है उसके बाद मैंना अगेन फिक्सर यूज की हूँ और इसको मतलब होता है ना में कोई रिस्क नहीं चाहिए मेरा मेकप एक दम टीका हो रहाना चाहिए तो जब तक यह आगेन ड्राय हो रहा है तब तक मैं नोज रिंग पैन ली उसके बाद मैं यहां पर सुगर पॉप का लिप्स्टिक लगाई हूं यह एकदम मतलब होता है ने निउड लिप्स्टिक है जब बहुत ज़्यादा बोल्ड आय मेकप कर जोना तो यह सब लिप्स्टिक बहुत अच्छा लगता है बट इसमें ही लगा ले थी और आपको पिस्वास नहीं होगा लगने के बाद इतना सुंदर मेरा लुक लग रहा था यही कलर मेरे लिप्स मेरे ड्रेस के कोडिंग बहुत अच्छा लग रहा था बहुत जादा एकदम प्यारा प्यारा सा लग रहा था आप देख सकते हो बट मुझे थोड़ा सा ब्राइट चाहिए था तो मैंने सुगर पॉप का दूसरा ली हूँ लाइट पिंग कलर का सेड और इसके उपर ही मैंने अपलाई किया एकदम पतला स लाइन मतलब होता है उसके उपर चला रही हूं और इसको बस थोड़ा सा ड्राइ होने के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद आप देखना इतना सुन्दर कलर हो जा रहा है तो अब आते हैं फिर से मेकप रेवलेशन का पैलेट पे इसमें से मैंने हालेटर लिया और हलक आता है यह ब्रेट का तो फटाफट हम यह एक ब्रेट को खोलेंगे देख सकते हैं और मैं इसका रिजल्ट के लिए भी बहुत एक्साइट थी कि क्या होगा क्योंकि मैंने ज्यादा देर रखा नहीं था बस दो घंटा और मेकप करने में जो भी 30-35 मिनट लगा है तो इसको जब मैं ओपन की तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि दो घंटा में भी इसने बहुत अच्छा रिजल्ट दिया बाकि ओवरल इसको अगर आपको प्रॉपर अच्छा रिजल्ट चाहिए ना तो आप नाइट में ही करी मतलब साम के टाइम में ब्रेट बना लीजे और रात अच्छा रिजल्ट आएगा अभी माइनस तो यही हुआ कि मैंने दो घंटेक ली रखा था प्लस पॉइंट यही वा था कि जिनका हेर्स बहुत पतला है ना को हेर स्टैल नहीं बन पाता हूँ अगर ऐसे करेंगे ना तो उनका हेर्स में बहुत कुछ बन जाएगा अच्छ बना लिया था फिर सिंदूर लगा ली अब बाकी आया था अपने येरिंग्स पहनने का तो मैं दो तीन आप्शन रखी थी पहला पैनी थी जुमका टाइप का जो कि अच्छा लग रहा था सेकेंड वाला वेस्टेंड पर जाएगा मैंने हटा दिया फिर थर्ड वाला यह अच्छा नहीं लगा तो इसको भी हटा दी और फाइनली मैंने जुमका है पैना जो कि मेरे ड्रेस कोड के साथ बहुत अच्छा जा रहा था फिर एक हाथ में मैंने ब्रासलेट पैना और दूसरे हाथ में मैं वाच पैनी और इससे मेरा पुरा लुक कंप्लीट हो गया बट इसे भी बहुत अच्छा लग रहा था बट मुझे चाहिए था एक बिंदी क्योंकि मैं हूँ साधी सुधा तो मुझे बिंदी और सिंदूर के बिना सब कुछा दूरा दूरा लगता है और मैंने सबसे छोटा बिंदी लगा है जो कि मेरे लुक के साथ बहुत सुन्दर लुक हो जाता है कंप्लीट कैसी लग रही हो कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएएगा और मिलते हैं इसी तरह नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए बैटे केर थैंक्स पूर वाचिंग